प्रजातंत्र मजाग प्रतीत होता है उन्हें डर लगता है नजाने कब कौन उनकी किस बात का बुरा मान जाए और कोट में उन्हें घसीट ले करण जोहर ने ये बात जैपुर लिट्रेचर फेस्टिवल में एक सत्र के दौरान कही करण जोहर ने ये सत्र में लेखी का शोबाडे से चर्चा के दौरान ये बातें कही जोहर ने का कि बतोर समाज में प्रतिष्ठित व्यक्ति लोग उम्मीद करते हैं कि वो मुद्दों को गती देंगे लेगिन एक फिल्मकार के जैसे वो खुद को हर वक्त बंदश महसूस करते हैं बंधा हुआ महसूस करते हैं और आन करण जोहर ने राश्ट्रगान को फिल्म में दिखाय जाने से संबंदित दर्च मामले का भी जिक्र किया जिससे वे कुछ दिन पूर्व ही बरी हुए हैं 14 साल पहले मैंने नाशनल आंथम को लेकर के जो कॉंट्रिवर्सी जेली थी मैं सेलेब्रिटी होने के नाते राय दूँ तो कॉंट्रिवर्सी बन जाती है बोलने से भी डर लगता है हैं और कि और इम नाते हैं सेलेब्स हैं तो कि आहिए भना चार्वती खीड़्स, आद रहिते हैं तो ओंस. पु करते हैं तुक कास्ट्रिव चाह्ट टीब आती हैं और साय हैं कि बें पुстवी इस्वेर्सिते हैं मुर्यादेरी के लिए भीजार थीजेखिव चेट ए प्रवीप्रशी लोट आपिए भीजारी कि लीजारी के व्माच्राइप्राइश पेडि़ा कि लिए इस इंए लोगीजे इन प्रेनलो किया है रौटेस्ट धार इल्माठ जाए वेद्जे़ूरे सी अवेडि़ कि दो व I'm scared. I'm scared I'm saying something in Jaipur, I don't know who'll file a case when I get home, you know, and so I've become like some kind of an FIR king now, I mean, literally. I mean, it's all happening around me. I'm still like, we finally won the National Anthem case, which was 42 years ago, 2 days ago. I'm finally... I no longer have to apologise for putting the National Anthem in my film in an emotional proud manner.